Pakistan के खिलाफ भारतीय टीम ने Asia Cup दो हज़ार बाईस के दूसरे मुकाबले में पांच विकेट से जीत हासिल की है और टीम की इस जीत में सबसे बड़ा योगदान हरफन मौला खिलाड़ी Hardik Pandya का रहा। इस खिलाड़ी ने अपनी तेज तर्रार गेंदबाजी के साथ साथ अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी से भी पाकिस्तान टीम को धूल चटा दी है। जहां गेंदबाजी करते हुए हार्दिक ने विरोधी के बल्लेबाज क्रम को ध्वस्त किया, तो वहीं उन्होंने पाकिस्तान की बल्लेबाजी इकाई को भी मिट्टी में मिला दिया, जिसके बाद उन्हें इस विस्फोटक प्रदर्शन के लिए मैन ऑफ the match का अवार्ड दिया गया। तो जी हां, पाकिस्तान हार्दिक के इस प्रदर्शन के साथ साथ भारतीय फैंस की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। भारतीय फैंस के साथ साथ पाकिस्तान गेंदबाजों को भी इंप्रेस किया। उन्होंने टीम के लिए तीन अहम विकेट चटकाए। इस दौरान उन्होंने छह पॉइंट पच्चीस की इकोनॉमी के साथ में चार ओवरों में महज पच्चीस रन दिए और ताबड़तोड़ तीन विकेट अपने नाम किए। बल्लेबाजी की बात तो खैर हार्दिक की क्या ही करें, एक सौ नब्बे की ज्यादा से स्ट्राइक रेट से टीम के लिए सत्रह गेंदों में तैंतीस रन की मैच जिताऊ पारी खेली Asia Cup में, और वो भी भारत और पाकिस्तान के आखिरी ओवर के लास्ट दूसरी गेंद पर जिता दिया। इस दौरान उनके बल्ले से चार चौके और एक गगनचुंबी छक्का देखने को मिला और वो छक्का विजयी छक्का था। लेकिन मैन ऑफ the match बनने के बाद Hardik Pandya ने पाकिस्तान को हराने के बारे में क्या कुछ कहा, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। हार्दिक का वो रिएक्शंस बताने वाले हैं और हार्दिक ने अपने प्लान तो बताई, लेकिन पाकिस्तान को हराकर जो पाकिस्तान के बारे में कहा, सुनकर या देखकर हर भारतीय दिल से Hardik Pandya को सलाम करेगा। आइए आपको बताते हैं Hardik Pandya ने क्या कहा पाकिस्तान को हराने के बाद। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी है टीम इंडिया के बहुत बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं ताकि क्रिकेट जगत की तमाम बड़ी अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो खैर, पाकिस्तान के खिलाफ Hardik Pandya ना होते तो शायद भारत ही मुकाबला हार जाती, लेकिन जिस तरह से Hardik Pandya ने गेम को आगे बढ़ाया, एंड तक ले गए, ये एक मैच्योर खिलाड़ी की निशानी है और इसी वजह से Hardik Pandya को मैन ऑफ the match बनाया गया। लेकिन Hardik Pandya का क्या रिएक्शन आया और उन्होंने पाकिस्तान को हराने के बाद क्या कहा, ये बताने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहेंगे, पाक के खिलाफ हीरो बने Hardik Pandya के मुरीद हुए हैं Rohit Sharma और मैच के बाद तारीफ में पढ़ने लगे कशीदे। आइए आपको बताते हैं पहले रोहित ने क्या कहा, उसके बाद हम आपको हार्दिक का रिएक्शन बताएंगे। पाकिस्तान के खिलाफ मिली जीत के बाद टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma बेहद खुश और आत्मविश्वास से भरे हुए नजर आए। उन्होंने मुकाबला खत्म होने के बाद पोस्ट मैच सेरेमनी में टीम के तेज गेंदबाजों के प्रदर्शन के बारे में बात करते हुए कहा, आधा लक्ष्य हासिल करने तक हमें पता था कि हम मैच जीत सकते हैं, हमें पूरा विश्वास था और जब आपके पास ये विश्वास है तो हर चीज मुमकिन है। खिलाड़ियों को क्लियरिटी है ताकि वे अपनी भूमिकाओं को अच्छी तरह से जान सके। यह थोड़ा चुनौतीपूर्ण था, लेकिन मैं सामान्य जीत पर किसी भी दिन इस तरह जीत लूंगा। हाँ, उन्होंने कहा कि अगर मैच रोमांचक ना हो तो फिर जीत किस काम की। इस मैच से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। लेकिन उन्होंने Hardik Pandya के बारे में बात करी। पिछले एक साल से हार्दिक ने लंबा सफर तय किया है। उन्होंने अलग अलग परिस्थितियों में खुद को उनके हिसाब से ढला है। Hardik Pandya शानदार है, लाजवाब है, उनका कोई जहां पर जवाब नहीं है। और जिस तरह से उन्होंने आज ये नोक खेली है, उन्होंने काफी अच्छा काम किया है टीम इंडिया को जिताकर। कहीं ना कहीं Rohit Sharma Hardik Pandya के नाम की माला जपने लगे हैं। लेकिन अब आइए जानते हैं आखिर Hardik Pandya ने खुद इस मैच को जिताने के बाद क्या कहा। उन्होंने कहा, गेंदबाजी में परिस्थितियों का आकलन करना और अपने स्टाइल का उपयोग करना महत्वपूर्ण है। मेरे लिए शॉर्ट और हार्ड लेंथ की गेंदबाजी मेरी ताकत रही है। यह गेंद का अच्छी तरह से उपयोग करने और बल्लेबाजों को गलत गेंदों पर शॉट जड़ने के बारे में है। इस तरह के लक्ष्य का पीछा करते हुए आप बार बार योजना बनाते हैं। मैं हमेशा से जानता था कि एक युवा गेंदबाज है और एक बाएं हाथ का स्पिनर भी। मैं जानता हूं कि बीसवें ओवर में गेंदबाज मुझसे ज्यादा दबाव में होंगे। मैं चीजों को सरल रखने की कोशिश करता हूं। हार्दिक ने एक पॉइंट बताया कि मुझे विश्वास था कि बीसवें ओवर में मुझसे ज्यादा वो गेंदबाज दबाव में होगा और इसी वजह से मैं इस गेम को एंड ऑफ the end ले जाना चाहता था ताकि वहां से मैं पाकिस्तान के ऊपर प्रहार करूं और इस मुकाबले को जीत जाऊं। लेकिन उन्होंने कहा यह क्रिकेट गेम है और हार और जीत उसका हिस्सा है, पाकिस्तान को ट्रोल नहीं करना चाहिए। और यही बात पाकिस्तान के प्रति Hardik Pandya का लोगों का दिल जीत गई। जी हां, पाकिस्तान भारत को एक बार हरा गया इतिहास के अंदर, तो उन्होंने जिस तरह से ट्रोल किया, लेकिन हार्दिक ने पाकिस्तान को उसकी औकात बताने के बावजूद भी इसको एक गेम भावनाओं के रूप में लेने के बारे में कहा। यह Hardik Pandya जैसे खिलाड़ी की निशानी है। लेकिन इस बारे में आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी Hardik Pandya के लिए एक लाइक तो बनता है।